Hello friends, welcome to my channel creative magic by Archana Sharma. तो आज की इस वीडियो में मैं आपसे एक बात शेयर करना चाहती हूँ। जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं कि corona कितनी स्पीड में फैल रहा है और कितने लोगों को हो चुका है। ऐसे ही 26 मई को हमारी पूरी फैमिली को भी corona हो गया था, इसीलिए हम काफ़ी टाइम तक यूट्यूब पे वीडियो भी नहीं डाल पाए थे। लेकिन हाँ, अब पहले से हमारी तबीयत में काफ़ी सुधार है, इसलिए हमने यूट्यूब पे दोबारा वीडियो डालनी शुरू कर दी है। और इस वीडियो में मैं आपसे शेयर करूँगी कि हमने जब हमें corona था तो उस टाइम पे हमने corona से कैसे फ़ाइट करी, आप लोगों को है तो आप लोग कैसे कर सकते हैं, हमने इस corona के टाइम में क्या फ़ेस किया और आप लोग क्या कर सकते हैं जिससे आपको कुछ प्रॉब्लम्स फेस ना करनी पड़े और आप अपनी फैमिली को प्रोटेक्ट कर सकें। तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि 26 अप्रैल को हमारी corona की रिपोर्ट पॉजिटिव आई थी, लेकिन उससे दो दिन पहले से ही हमें फ़ीवर आ रहा था। हम पैरासीटामोल खा लेते थे दिन में दो बार तीन बार और फिर फ़ीवर ठीक हो जाता था। एक एक दिन में हमें तीन तीन बार पैरासीटामोल खानी पड़ रही थी और खांसी ज़ुकाम की हमें कोई प्रॉब्लम भी नहीं थी। फिर हमने सोचा कि हमें कोविड टेस्ट करवा लेना चाहिए और जब हम कोविड टेस्ट करवाने गए तो वहाँ इतनी लंबी लाइन थी कि वहाँ दो दो घंटे खड़े होके वेट करना पड़ा था और उसके बाद हमने अपना कोविड टेस्ट कराया था। और जैसे कि आपके सामने अभी स्क्रीन पे मेरी रिपोर्ट भी आ रही होगी और इसमें हमें सेवनटीन डेज़ का होम आइसोलेशन एडवाइस किया गया था। तो हमने उनको बोला कि आप इस पे मेडिसिन लिख दीजिए कि हमें जो जो मेडिसिन ख़रीद के लेनी हो वो आप इस पे लिख दीजिए। लेकिन उन्होंने बोला कि दो दिन बाद या एक दो दिन बाद आपके पास खुद डॉक्टर आ जाएंगे और वो आपको आके देख लेंगे, लेकिन कोई भी डॉक्टर नहीं आया। फिर हमने दूसरे डॉक्टर से एडवाइस ली और उन्होंने फिर हमें दवाई लिख कर दी। तो ये सारी मेडिसिन डॉक्टर ने हमें प्रिस्क्राइब की थी। मैं इन सब मेडिसिन के बारे में बताऊंगी और मैंने लिया मुझे कैसा फ़ील हुआ इस मेडिसिन को लेके वो भी बताऊंगी। इसके साथ मैं ये मेडिसिन्स भी ले रही थी। तो जो स्टार्टिंग के दो चार दिन थे उस टाइम में तो कुछ ज़्यादा पता नहीं चल रहा था, वीकनेस वगैरह सब कुछ ऐसी था, ऐसा लग ही नहीं रहा था कि मेडिसिन कुछ वर्क कर रही है। पर धीरे धीरे इम्प्रूवमेंट लगी, पहले से बेटर फील होने लगा। लेकिन कभी कभी तबीयत बहुत ज़्यादा डाउन हो जाती थी, ऑक्सीजन लेने में दिक्कत होती थी, कभी कभी तो रात को नींद ही नहीं आती थी। इन दवाइयों को लेने के साथ साथ फिर हमने गरारे किए, गर्म पानी पिया और अभी तक हम केवल गर्म पानी ही पी रहे हैं, हम फ़िल्टर का पानी भी नहीं पी रहे हैं। और दिन में हमें एक बार काढ़ा ज़रूर लेना होता था और जो हमने काढ़ा बनाया उसमें हमने सौंठ डाली थी, हल्दी डाली थी, लौंग, काली मिर्च और नमक डाला और इन सभी चीज़ों को अच्छे से बॉईल करके हमने रोज़ एक कप ये काढ़ा लिया था।
और साथ में हल्दी का दूध। और इस पूरे टाइम में हमने बिल्कुल भी चीनी नहीं ली, पूरी तरह से हम हमने चीनी को अवॉइड कर दिया था। और खाने में हमने मूंग की दाल, मसूर की दाल और दलिया, ये तीन चीज़ें ही खाई। और फ्रूट्स में हमने रोज़ नारियल पानी एक फ़िक्स रहता था, नारियल पानी लेना है, कीवी लेना है, एप्पल लेना है और कभी-कभी पपीता। कई लोग इसमें बोल रहे हैं कि आप दही ले सकते हैं, दही खा सकते हैं, लेकिन हमने इन सब चीज़ों को अवॉइड किया क्योंकि दही आप लोग सभी जानते हैं कि ये ठंडी होती है और ठंडी चीज़ नुकसान कर सकती है, तो इसलिए हमने इसको अवॉइड करा। और रोज़ दिन में दो बार घर को सैनिटाइज़ करते थे और अपने घर की विंडो हमेशा खोल के रखते थे। तो ऐसे ही करते करते हमें काफ़ी टाइम बीत गया और हम काफ़ी हद तक रिकवर हो चुके थे, बट एक प्रॉब्लम अभी तक नहीं जा रही थी जो कि थी वीकनेस। तो जैसे ही हमारा आइसोलेशन का टाइम पूरा हुआ, हम लोग दोबारा एक बार डॉक्टर के पास गए और उनको अपनी प्रॉब्लम बताई कि इतना हम रिकवर कर चुके हैं लेकिन अभी भी वीकनेस का प्रॉब्लम नहीं जा रहा है। तो फिर उन्होंने हमारी मेडिसिन चेंज कर दी और बोला कि अब आप ये वाली मेडिसिन लीजिए। और साथ में उन्होंने कुछ टेस्ट के लिए भी बोला, जैसे सिटी स्कैन वगैरह के लिए और ब्लड टेस्ट करवाने के लिए भी बोला। तो हमने सारे टेस्ट कराए और उनकी बताई हुई सारी मेडिसिन्स ली थी। तो ये सारी मेडिसिन्स हैं जो हमने सेवनटीन डेज़ के होम आइसोलेशन के बाद स्टार्ट करी थी। मैं यहाँ बिल्कुल भी नहीं कह रही हूँ कि जो मेडिसिन्स मैं आपको दिखा रही हूँ पता चले आप इसको खुद अपने आप बिना डॉक्टर से पूछे इसको लेना शुरू कर दें। आप एक बार डॉक्टर की एडवाइस ज़रूर लें क्योंकि हर इंसान की हेल्थ कंडीशन के अकॉर्डिंग डॉक्टर उसे अलग-अलग दवाई देता है। फिर हमने ये दवाई स्टार्ट कर दी तो इस दवाई को लेने के बाद हमें पहले से बेटर फील होने लगा और धीरे-धीरे हमारी हेल्थ कंडीशन इम्प्रूव होती गई। लेकिन इस टाइम में एक बात और हुई थी, जब हमें बेटर फील होने लगा और हम लोगों ने सोचा कि शायद अब हम अच्छे से ठीक हो गए हैं और हमने थोड़ा बहुत अपने नॉर्मल शेड्यूल पे आना शुरू किया, तो फिर से हमें वीकनेस आ जाती थी और दिक्कतें आने लग जाती थी। तो मैं आप लोगों को ये एडवाइस करूँगी कि अगर आप में से किसी को ये corona है तो प्लीज़ आप रेस्ट करें। ये मत सोचें कि आप ठीक हो गए हैं तो आप अपने नॉर्मल शेड्यूल पे आ सकते हैं। धीरे धीरे आइए, स्लो स्लो स्टेप लेके कोशिश करिए कि आप अपने नॉर्मल शेड्यूल पे आए। एक साथ स्टार्ट मत हो जाइए कि हम अब ठीक हो गए हैं तो हम हम सारा काम अपने पुराने तरीके से कर लेंगे, क्योंकि इसमें कहते हैं कि तीन तीन महीने तक आपको ये वीकनेस रहती है। डिपेंड करता है कि आपकी हेल्थ कंडीशन कैसी है। इस कोविड के टाइम में ये बहुत ज़रूरी है कि हम एक दूसरे की हेल्प करें, एक दूसरे की मदद करें। अगर आप किसी के पड़ोसी हैं और आपको पता चलता है कि आपके सामने वालों को कोविड हो रखा है तो आप उसकी हेल्प करें। ऐसा नहीं कि आप उसके पास जाएं, आप उसके हाल चाल लें, आप दूर से बात करिए, उससे फ़ोन से बात करिए, उससे पूछिए कि उसे किसी मेडिसिन या किसी चीज़ की ज़रूरत तो नहीं है। तो इस पेंडेमिक के टाइम पे जब हम एक दूसरे का साथ देंगे तभी हम इस coronavirus से लड़ सकते हैं। आप बिल्कुल भी मत डरिए कि अगर सामने वाले को कोविड हो रखा है तो आप उससे डरने लगें, बल्कि आप प्रिकॉशंस लीजिए, उसकी मदद करिए, आप खुद भी सैनिटाइज़ रखिए खुद को और उसकी भी साथ में हेल्प कीजिए। तो मैंने पूरी कोशिश की कि मैं आपको कम टाइम में बता सकूँ कि मेरी corona की जो इतनी लंबी जर्नी थी उसमें मैंने क्या क्या चीज़ें फ़ेस की और आप ऐसा क्या क्या कर सकते हैं जिससे आप इम्प्रूव फील करें अपने आप में। और साथ में आप बिल्कुल डरें ना और अपना हौसला बना के रखें। साथ में मैं आप लोगों से एक बात और बोलूँगी कि अगर आपको कोविड है तो आप ये न्यूज़ वगैरह बिल्कुल बंद कर दीजिए, सुनिए ही मत, क्योंकि उससे क्या होता है आपको लगेगा यार इतने लोग मर रहे हैं, इतने लोगों की डेथ हो रही है, तो उससे आपकी भी जो हेल्थ है उस पर इफ़ेक्ट पड़ेगा। और अगर आपको लगता है कि आपका ऑक्सीजन लेवल बहुत ही ज़्यादा डाउन जा रहा है कि आप अब घर पे नहीं संभाल सकते हैं, होम आइसोलेशन में नहीं रह सकते हैं, आपको हॉस्पिटल जाने की ज़रूरत है, आप तभी हॉस्पिटल जाइए, आप ऐसे हॉस्पिटल मत जाइए, क्योंकि जितने अच्छे से हम घर में रिकवर हो सकते हैं उतना अच्छे से शायद उधर ना हो पाए, क्योंकि उधर भी डॉक्टर आपको वही मेडिसिन देगा जो आप यहाँ पे ले रहे हैं। बस डिफरेंस इतना होगा अगर किसी को ऑक्सीजन में बहुत ज़्यादा दिक्कत आ रही है तो वो आपको ऑक्सीजन के लिए थोड़ी हेल्प कर सकते हैं। इससे ज़्यादा तो हॉस्पिटल में कुछ भी नहीं हो सकता। तो अगर आपको ऑक्सीजन लेने में बहुत ज़्यादा ही दिक्कत आ रही है कि आप नहीं रह सकते घर पे, तो आप ज़रूर जाइए, बिल्कुल भी देर मत करिए, तुरंत हॉस्पिटल में एडमिट हो जाइए जाके। लेकिन ऐसी अगर कोई प्रॉब्लम नहीं है तो मैं आपको यही एडवाइस करूँगी कि आप घर पे आइसोलेट रहिए। और इस टाइम पे आपको अपनी इम्यूनिटी बढ़ाने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। इसके लिए आप योगा करिए, सुबह सुबह उठिए, थोड़ा बहुत वॉकिंग के लिए जाइए और अपनी हेल्थ पे पूरा ध्यान दीजिए। अपने माइंड को इन नेगेटिव न्यूज़ से डिस्ट्रैक्ट करके रखिए। इसके लिए आप कुछ भी कर सकते हैं, आप बुक्स पढ़ सकते हैं, आप मेरी वीडियोस देख सकते हैं, उनसे नई नई चीज़ें डीआईवाई करके बना सकते हैं, आपकी क्रिएटिविटी भी बढ़ेगी। आप चाहें तो कोई भी बुक रीडिंग कर लीजिए, आप अपनी पढ़ाई में नॉलेज अच्छी कर लीजिए, लेकिन इन सब नेगेटिव न्यूज़ से बिल्कुल अलग रहिए। ये वीडियो मैंने आप लोगों के लिए ही बनाया है कि आप लोग समझ सकें कि इस टाइम में आपको कैसे डील करना है। भगवान ना करे कि आपको कभी corona हो, लेकिन अगर फिर भी आपको corona हो जाता है तो उस टाइम आप क्या-क्या प्रिकॉशंस ले सकते हैं और कैसे उससे जीत सकते हैं, उसके लिए मैंने आपके लिए वीडियो बनाई है। तो अगर आपको मेरी ये जर्नी और मैंने जो भी आपको एडवाइस किया है वो अच्छा लगा हो, इफ़ेक्टिव लगा हो, तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए कि ये बात और लोगों तक पहुंच सके और उन्हें भी पता चल सके कि वो अपने आप को घर में कैसे सेफ़ रख सकते हैं और सुरक्षित रख सकते हैं। हौसला बनाए रखिए, डरने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, अपना ख्याल रखिए। मिलते हैं हमारी अगली नेक्स्ट वीडियो में।